Welcome to my channel truth of share market. So आज हम डिस्कस करेंगे अबाउट Avalon technology IPO की। Avalon Avalon technology IPO में क्या है कि ये कंपनी जो बिजनेस करती है that is electronics manufacturing services, है ना। कंपनी स्टेब्लिश है फ्रॉम 1999, ठीक है, तो 24 इयर्स हो गए, है ना। एंड ये कंपनी अपने सेगमेंट की वन ऑफ द लीडर है, ठीक है, वन ऑफ द लीडर है। जो आपको रिजल्ट आया दैट इज़ 2022 में, है ना। एग्जैक्टली वर्क क्या करती है तो बॉक्स बिल्डिंग, जो इलेक्ट्रॉनिक्स सेगमेंट में बॉक्स बिल्डिंग वगैरह है उस पर ये फोकस करती है और इंजीनियरिंग प्रोडक्ट्स वगैरह ये बनाती है ना, high value precision engineering products वगैरह। नेक्स्ट अगर हम बात करें सो दैट इज़ कि हाँ, इस कंपनी का बिजनेस कहाँ कहाँ है, तो मेनली जो इसका ओ ई एम एस का बिजनेस है, है ना, तो वो लोकेटेड है इसमें चाइना में, नीदरलैंड में, यूनाइटेड स्टेट में एंड जापान में, है ना। तो ये फॉरेन कंट्रीज़ में भी अपना बिजनेस रन कर रही है, ठीक है। अब अगर बात करें तो इसके फाइनेंशियल की, तो फाइनेंशियल में टोटल एसेट्स अगर हम देखें तो 2020 में 450 के अराउंड इसके टोटल एसेट थे, 450 करोड़ के अराउंड, एंड 21 में ये इंक्रीज हुए एसेट 512, then thirty first of March 2022 में 587, यानी एसेट्स में इंक्रीज आपको देखने को मिल रहा है। रिवेन्यू की बात करें तो रिवेन्यू में भी 653, 695, 851, यानी रिवेन्यू में भी आपको इंक्रीज देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो 12 करोड़, देन 23 करोड़, देन 68 करोड़, तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ये भी आपका इंक्रीज हुआ है। बट यहाँ तक सब सही है, यहाँ तक कंपनी का सब सही है। टोटल, टोटल बोरोइंग की बात करें तो 2020 में इसकी बोरोइंग थी 248 करोड़, ठीक है। एंड अगर बात करें 21 में 295 करोड़ एंड 22 में 294 करोड़, यानी यहाँ से ये बोरोइंग, इसकी जो डेप्ट है, जो उधारी है वो बड़ी है, है ना। सो ये एक नेगेटिव पॉइंट है। बाकी यहाँ asset, revenue and tax, profit, ये सब आपके पॉजिटिव पॉइंट है ना। नेक्स्ट अगर हम बात करें अबाउट IPO, सो IPO थर्ड ऑफ अप्रैल से स्टार्ट है, सिक्स ऑफ अप्रैल के बीच में, यानी फोर्थ ऑफ अप्रैल की छुट्टी है, तो 3 दिन का वही है। 2 पर शेयर फेस वैल्यू है। प्राइस की बात करें तो 415, 415 से 436, ये दो प्राइस हैं ना, इसके बीच में आप बिड कर सकते हो। तो 436, क्योंकि हमें पता है हायर प्राइस ही हम के लिए ही हम अप्लाई करते हैं, तो 436 पर शेयर हमें ये अलॉट होगा अगर हम अप्लाई करते हैं तो, है ना। एंड 34 शेयर का एक लोट है जो आपको अप्लाई करना है, यानी अराउंड 14,000 के अराउंड आपको मार्जिन रिक्वायर्ड होगा, ठीक है। टोटल इशू साइज़ कितना होगा, तो 865 का टोटल इशू साइज़ है और फ्रेश इश्यूज कितना रहेगा तो दैट इज़ 520 और जो ऑफर फॉर सेल है दैट इज़ 545, ठीक है। इतने करोड़ का ये ऑफर फॉर सेल निकाल रहे हैं ना। ये N S C B S E दोनों पर लिस्ट होगा, जो कि जनरली सारे ही होते हैं ना। नेक्स्ट अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट डेट्स, तीन से छः तो आपके एप्लीकेशन डेट्स हैं एंड अलॉटमेंट किसको मिलेगा किसको नहीं मिलेगा, सो वो बारह अप्रैल को ये डिसाइड करेंगे एंड वो लिस्ट शेयर करेंगे ना। और रिफंड थर्टीन अप्रैल को, then credit share into demat account, demat account में आपके शेयर्स कब आएँगे सेवनटीन को, और लिस्टिंग डेट जिस दिन ट्रेड स्टार्ट होगी दैट इज़ एटीन, तो एटीन अप्रैल हमें याद रखना है और नेक्स्ट हमें सिक्स अप्रैल याद रखना है, यानी सिक्स अप्रैल तक अप्लाई कर सकते हैं और एटीन को लिस्टिंग होगी, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि यार हमें अप्लाई करना है या नहीं करना, ठीक है, सो उससे पहले अगर रिटेल कैटेगरी में हम अप्लाई करते हैं तो एक लोट मिनिमम अप्लाई करना है और थर्टीन मैक्सिमम, थर्टीन से बियॉन्ड जाते हैं तो हम एच एन आई कैटेगरी में चले जाते हैं ना। सो वन टू थर्टीन लोट तक हम अप्लाई कर सकते हैं इन रिटेल कैटेगरी। कितना अमाउंट आपको रिक्वायर्ड होगा, fourteen thousand eight hundred twenty four for one lot and one lakh ninety two thousand seven hundred twelve for thirteen lakh thirteen lots, ठीक है। सो ये आ, अब हमें अप्लाई करना है या नहीं करना या gmp क्या चल रहा है, तो अभी तक जो रिसेंटली gmp चल रहा है नहीं फर्स्ट अप्रैल तक, तो वो है कि यार सिक्स परसेंट ये रिटर्न एक्सपेक्टेड है, है ना। यहाँ पर अगर हम gmp की बात करें तो ट्वेंटी सेवन मार्च से इसकी gmp की वैल्यू ट्वेंटी फाइव रुपीज़ चल रही है, ठीक है, और थर्टी मार्च से वन अप्रैल तक थर्टी रुपीज़ कॉन्स्टेंट है, तो यानी छः परसेंट रिटर्न का एक्सपेक्टेशन यहाँ पर है। कोस्टेक और सब्जेक्टेड टू क्योस्क ये वैल्यूज़ यहाँ पर कुछ नहीं गिवन है, ठीक है। तो अगर हम बात करें कि यार हमें अप्लाई करना है या नहीं करना, तो मैं इसमें न्यूट्रल हूँ, ठीक है। यानी अगर लॉस में नहीं ओपन होगा, जो डेटा अभी गिवन है उसके हिसाब से जो एनालिसिस है उसमें लॉस में नहीं होगा, बट हाँ फाइव परसेंट के रिटर्न की हम एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं। बट आ, हो सकता है एच एन आई कैटेगरी में कितना सब्सक्राइब होता है ये, है ना, कितने टाइम सब्सक्राइब होता है वो, एंड रिटेल कैटेगरी में कितने टाइम सब्सक्राइब होता है, तो उस पर डिपेंड करेगा कि हमें इस पर अप्लाई करना है या नहीं करना। सो ये डेटा हमें कब मिलेगा, ये डेटा हमें मिलेगा छः तारीख को एक बजे के करीब ये चीज़ डेटा क्लियर हो जाएगा और तब हमें फाइनल डिसीजन लेने में हेल्प हो जाएगी। तो अभी फाइव परसेंट रिटर्न एक्सपेक्टेड के लिए हम चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं फॉर वन लोट, बट इससे ज़्यादा की एक्सपेक्टेशन या कम की एक्सपेक्टेशन तो वो सिक्स अप्रैल को फाइनल होगा, ठीक है। तो सिक्स अप्रैल को मैं एक कम्युनिटी गाइडलाइन पे या अपने Telegram link पे शेयर कर दूंगा कि हाँ मैं इसमें अप्लाई कर रहा हूँ, नहीं कर रहा, फिर आप देख लीजिएगा जो भी आपको करना है। So thank you.